जै शेक्रिष्णा, हरहर महादेव, जै मातादेव, कैसे आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए हमारी माभगवती से हर दिन यही प्रार्तना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत खुश रहें, स्वस्त रहें, मस्त रहें और अपने जिन्दगी में आगे बढ़ें, आप धेर सारी सफलता भी प्राप्त करें जो पॉजिटिव हो आपके लिए, वो सब कुछ इश्वर आपको जरूर दे आपके चैनल इस्प्रिश्यूल लव डबल वन डबल वन में तो हम रेडिंग करने वाले हैं इस महीने क्या होने वाला है? अचानक से अनेस्पेक्टेड जो आपने सोचा भी नहीं होगा ये महीना, ये जन्वरी का महीना आपके लिए कैसा होगा? सभी राशियों के लिए, सभी साइन्स के लिए, ठीक है? आपकी कोई भी राशी हो, आपका कोई भी साइन हो, कोई भी आपका सनमोन साइन हो, कोई दिक्कत नहीं है तो क्या unexpected news मिलेगी आपको क्या होगा जो बिल्कुल अविश्वशनी होगा आपके लिए कि यह कैसे हो गया ठीक है तो आपको क्या करना है लंबी सी गहरी सांस लेनी है मन में तीन बार अपना नाम दोराना है तीन बार अपना नाम लेना है और एक option आपको चूस कर लेना है उसके बाद आपको अपनी reading देखनी है ठीक है पहले हम आपके बारें बात करेंगे थोड़ी सी अगर वो रीडिंग जब हम आपके बारें बात करेंगे आपके जीवन के बारें बात करेंगे अगर वहां तक चीज़े आप से रेजोनेट हों तो फिर आप रीडिंग आगे कंटीनियू करना अगर कुछ देर सुनने के बाद आपको ऐसा लगी कि ये reading मेरी नहीं है ये मुझसे मैच नहीं कर रही है तो कोई बात नहीं आप दूसरा वाला option जरूर सुनकर देखें हमें पूरा यकिन है कि वो आपसे जरूर मैच करेगा ठीक है तो चलिए reading की शुरुवात करने से पहले माभगवती का ध्यान कर लेते हैं आपके लिए भी अच्छा होगा और हमारे लिए भी अच्छा होगा ठीक है चलिए आखें बंद करिए ओम भूर भूवाश्वाहा ताच्यवितुल्वरेन्यम भर्गो देवस्याधी मही धियो यो ना प्रचो दया मैं ब्रम्हांड की समस्त दिविचेतनाओं का बहुत-बहुत आभार व्यक्त करती हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ क्योंकि आज आप सभी के आशिर्वात से मैं बहुत खुश हूँ स्वस्त हूँ मस्त हूँ पॉजिटिव हूँ और अपने जीवन में आगे बढ़ रहा हूँ और यह सब आपके आशिर्वात से हो रहा है सो थैंक्यू सो मच यूनिवर्स थैंक्यू सो मच आई लव यू आई लव यू सो मच जै शी कृष्णा जै शी कृष्णा हरर महादेव जै माता दी ओप्शन नंबर वान कैसे हैं आप आई होप कि आप अच्छे होंगे खुश होंगे स्वस्त होंगे मस्त होंगे पॉजिटिव होंगे और अपनी जिंदेगी में आगे बढ़ रहे होंगे डियर आपका बहुत बहुत स्वागत ह है आपके चैनल spiritual love 111 में तो देखो जी आज ना बहुत ही interesting topic पे reading हो रही है unexpected जैसा अपने सोचा भी नहीं कि ऐसा हो जाएगा या ऐसा भी हो सकता है ठीक है और आपको तो पता है कि जिंदगी में ज्यादा तर करके वही होता है जैसा हमने सोचा नहीं होता कि यहां पर किसकी planning के हिसाब से जिंदगी चलती है कि किसके plans ऐसे हैं जो successful होते हैं 80% भगवान की चलती है 20% हमारी चलती है सारी planning धरी की धरी रह जाती है यह समझ लो जैसे कि हम आपको एक बात बता है simple सी छोटी सी जब हम cards के through reading करते हैं जब कोई card आता है तो हम सोचते हैं कि इस card का यह मतलब है और हम यहीं बोलने वाले हैं लेकिन जब हम बोलना शुरू करते हैं तो हम कुछ भी card के हिसाफ से बोलते ही नहीं है हम बस भगवती से इतना कहते हैं कि हम में तो कोई सामर्थ नहीं है कि हम किसी को समझा सके कुछ बोल सकें बोलना आपको है हम तो बस आपके एक तरीके से दूत हैं और आपका शंदेश लोगों तक पहुचा रहे हैं हमारी इस टूटी फूटी वानी से आपको ही बोलना है और आप जो भी बोलना चाहते हो जो भी आप कहना चाहते हो हमारे माध्य हमसे आप बस बोलना शुरू कर दो तो इस वज़े से कभी कभी हमसे बहुत सारे लोग कहते कि वीदी आप शौफ करके रिडिंग क्यों नहीं करते कार्ड शो करके रिडिंग क्यों नहीं करते तो यही है ना कि जो एक होता ना कि हम लकीर के फकीर नहीं बन सकते हमारा सब हर एक चीज को देखने का हरे कार्ड को देखने का नजरिया ही अलग है मान लीजिए कि कोई कार्ड आया तो जिन लोगों ने टैरो डीडिंग पढ़ी है सीखी है तो उनका मीनिंग कुछ और होगा पर हमारा मीनिंग ही कुछ और होता है हमें पता है नहीं होता कि हमने क्या बोला और क्या हुआ यह समझ दीजिए तो जैसे कि कुछ भी स्क्रिप्टेड ने होता है न और यहां पर भी कुछ ऐसा है कि आपने जो भी प्लैंस बनाए होंगे ठीक है इस जन्वरी के लिए इस महीने के लिए ऐसा करना है ऐसा करना है यह करना है वो करना है पर होई है वहीं जो राम रची राखा समझ रहें तो ह हम यह तो नहीं कहते कि हम जो भी बोलेंगे वह 100% accurate है लेकिन हम यह भी नहीं कहते कि 70% नहीं होगा क्योंकि हमारा जो उदेश है ना जो हमारा मतला गना रेडिंग करनें का वो बिल्कुल अलग है वो भगवती चानते हैं हम आप सब से कैसे जुड़े हैं क्यों जुड़े ना हमारा या पता के बीच थमनेल भी बन चुका है लेकिन अचानक पता नहीं मेडिटेशन किया हमने और अचानक मन में बात आई कि नहीं आज तुझे इस टॉपिक पर लीडिंग करनी है देख लो अब भगवतिक इक्षा हम कैसे टाल सकते हैं हमें क्या पता वो अपने बच्चों को कुछ बत इसको बड़े ध्यान से सुनिए इसमें आपके लिए गाइडेंस भी है इस महीने के लिए ठीक है तो सबसे पहले स्ट्रॉंग साइन की बात करें कि वैसे तो सभी साइन के लिए है यह लेकिन इदर जो स्ट्रॉंग साइन है वह है एडिस लिओ सैजिटेरियस जेमिना ग्रूप नंबर वन आप जो भी है थोड़ी सी बात आपकी करते हैं मस्त मौला खुश मिजाज मस्ति करने वाले खुश रहने वाले विकेशन पर जाने वाले खूब सारा जिंदगी को सेलिब्रेट करने वाले इंसाने हैं बहुत जादा और कभी-कभी हवा में तीर चलाने हैं तो उसमें नुकसान किसका होता है आपका अपना ना आपने कभी सोचा इस बात को बिना सोचे समझे जब आप किसी को कमिट्मेंट देते हैं बिना सोचे समझे जब आप कोई बात बोल देते हैं तो उसका हरजाना किसको भुगतना पड़ता है आपको ना अगर आपकी नीव मजबूत नहीं होगी और आप महल बनाएंगे तो गिरेगा ना तो ऐसा ना करें आप मस्ती मस्ती में आप बहुत कुछ अपना बयाड़ लेते हैं आप सोचते नहीं सो समझते भी नहीं आप serious होते ही नहीं उस चीज़ को लेकर कि ऐसा भी हो सकता है लेकिन जब हो जाता है तब आपकी एकल ठिकाने लगती है देखो आपको थोड़ा सा अपने अंदर पडिवर्तन करने हैं एक तो बिना विचारे जो करे सो पाछे पच्चताए ठीक है तो बिना विचार किये बिना सोचे समझे कोई भी एक्षन मत लिया करिये किसी से कोई बात मत किया करिये किसी को कोई कमिट्मेट मत दिया करिये क्योंकि जब बाद में आपका कमिट्मेट पूरा नहीं होता तो तकलीफ आपको ही होती है और सामने वाला आपके उपर अविश्वास करता उसकी अश्रद्धा हो जाती आपके उपर ठीक है तो ये है आपका आपका माइंड बहुत जादा ना कन्फ्यूजन भरा है हर चीज को लेके प्यार को लेके करियर को लेके ये करो ये करो इसको चूस करो इसको चूस करो ये सह इसा इंसान नहीं है ऐसा तो नहीं वह सही बोल रहा हो बहुत कन्फ्यूजन इस फिल्ड में जाओ ये वाला काम करो यह रहेगा वह सही रहेगा आपका अपना कोई मत नहीं है क्या फाइल नॉमबर वन आपकी अपने भी तो कुछ सोच होगी आपका अपना भी तो कुछ है कि बहुत दिल से सोचते हैं कि यह बात अलग है कि बहुत दिल से सोचते हैं लेकिन आप भाग्य के भरोसे ना बैठें कर्म नाम के भी कुछ चीज होती है अगर आप जीवन में कुछ करना चाहते हैं तो भाग्य पर भरोसा करिए लेकिन भाग्य से जादा अपने कर्मों कि आपका कर्म ही आगे चलकर आपका वहाग कर बनेता हैं समस्द pooć हैं तब हैं कि बहुत सोच समझ कर सोच ये बहुत सोच गर बोले हम सौचते थी ना व चीज सेवाहाएं में आते हैं प्हले हमारा विचार बनती फिर वहा Isn't रहते हैं औ Childers दिन हमार भाग्व करते हैं तो अपने कर्म करें अपने शब्दों पर यकीन करें आपके गुश्य करें सथा कन्ट्रोल नहीं है बिलकुल भी और आप अपने गुश्य में आपका बहुत नुकसान करते यह आपको बिल्कुल भी नहीं करना है ठीक है एक चीज है कि आपके अंदर एक magnetic power है किसी भी चीज को attract करने की किसी भी चीज को manifest करने की अगर आप जिद्द पर अड़ जाएं कि यह वह चीज मुझे पानी है तो फिर आप उसे पाकर ही रहते हैं चाहे कुछ भी आपको करना पड़े श्राम दाम दंडबेद ठीक है और आप न समने वाले की आँखों से काजल चुरा लेते पर उसको पता भी रिजलता एक क्वालिटी है आपके अंदर जन्मजात जादूगर है आप बहुत होपफुल व्यक्ति हैं बहुत नौलेजबल इंसान है आप बहुत सारी चीजों की नौलेज है दुनियादारी का बहुत ग्यान है आपको बहुत जादा बस आप ना अपने पास्ट से नहीं निकल पाते अगर कुछ ऐसा है जो पास्ट में हुआ है कुछ बुरा आप उसे पाते आप जल्दी किसी चीज़ से मुवाण नहीं कर पाते आपको मुवाण करने में बहुत ताइम लगता है आप बहुत जादा दोस्त भी नहीं बनाते कुछ चुनिंदा लोग ठीक है लेकिन अगर किसी दोस्त ने आपको धोखा दे दिया आपके दोस्त आपकी जान होत हैं आप उन पर इतना ट्रस्ट करते हो आपको ऐसा लगता है कि प्यार की कुछ खस जरूरत ही नहीं होती अगर जिंदगी में एक अच्छा दोस्त हो तो यह सोच है आपकी लेकिन अगर किसी ने दोका दे दिया तो आप उसे भूल भी नहीं पाते आप उसे दिमाग से निकाल कहीं कनेक्ट हैं आप बहुत जादा और कोई भी चीज हो आप उनी से बार बार बोलते हैं ऐसा क्यों हुआ ऐसा क्यों किया आपने आखिर क्यों ऐसा क्यों वैसा क्यों ये सारी चीजे तो कहीं न कहीं इश्वर से बहुत ज्यादा जूटे हुए हैं आप देखो आप एक ऐ चरम का अनुभव मतलब की हर एक चीज की बिल्कुल एंड तक जाना चाहते हैं आप चाहते की प्यार हो करियर में सक्सेस हो परिवार में सब कुछ अच्छा है सब कुछ मुझे इतना मिल जाए कि मैं उससे एक दिन मुक्त हो जाऊं ऐसा नहीं कि मैं उसे में लीन रहूं ठीक कि आप जानते हैं कि जब किसी चीज से हमें मुक्त होना होना तो उसको पुरी तरीके से पा लेना होता है है ना जब तक हम किसी चीज को पा नहीं लेते ना पुरी तरीके से तब तक हम उससे मुक्त नहीं हो पाते तो आपके अंदर यहीं कि मुझे पैसा चाहिए तो अपा थालाय में ठीक है या फिर अभी तो बहुत साथी चीजों को खाने के लिए तरस रहे हैं पता है कैसे गुल कप्पे हो गए समोसे हो गए तो जारी चीजों ना कितने महीने हो गए तीन चार महीने हो गेना देखी तक नहीं हम ने देख लो हमारे किता बड़ा त्याग है ऐसे थोड़ी ना घर पे होते थे तो कभी-कभी तो मन होता था ना घर पे बनवा के खाते थे तो जैसे कि कुछ चीज़ें हमें जो बहुत पसंद है खाने में ठीक है हम अपना एक्जामपल दे रहे हैं उससे आप समझ जाओगे कि हम मुझ चीज को समझानी पा रहे हैं शब दिन आ रहे हैं अभी हमारे अंदर हो क्योंकि थोड़ा सा खटपट हो रहा है उपर पता नहीं वह भोलू बगेरा कर रहे हैं इस वज़े से तो जैसे कि एक बार हम आपको बताएं कि हमें डोसा होता है ना बहुत पसंद था तो एक एक ही चीज चले कर कोई पूछे कि क्या बना तो बना लो या मतर्ब भुषा खाने का मने हमारा मन में डोसा इतना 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 चल रहा था हमने कहां कि अब मेडिटेशन पे बैठे हो डोसा हार ध्यान में देखो हम को भगवान ऑगवान ऐसी बात ही नहीं करते बिकुल हम नौर्मल से भी ज्यदा नौर्मल इनसान है ठीक है तो इसने हमें परिशान कर दिया इन हमारा भी भड़ा दिमागख्रा वहम पक्रूषे ने कि दिख़ा दिया थो किसी इतनी हमत की चाल यह भीत हीでした मेडिय आ गै ुथ फिर हमने ना हमने बात की भाई से हमने का भाई कम से कम तीन चार दोसे ले कि आप तीन चार खा लो कि तुम हमने का बोला एक तो खानी पाती इतना बड़ा होता हमने तु लेकर आएगा न हमने मतलब इतना खाया इतना खाया कि दो खाय हमने मतलब में एक भी खा पाते दो खा हो गई हमें भर गया हमने दो साल तक डोसे की सकल नहीं देखी मतलब जो फेवरेट चीज थी हमने उसे इतना खा लिया कि दुबारा उसको देखने का मन नहीं हुआ हमारा कि अब देखना ही नहीं है कोई हमसे पूछता था कि तुम्हें तो डोसा बहुत पसंद लेकर हैं नही मुझे इस लेवल तक मिले कि बस में उससे मुक्त हो जाओं मुझे लंबे समय तक नहीं चाहिए मुझे चाहिए थोड़े समय के लिए पर अभी वह अगर मेरे जहन में कोई इंसान घूम रहा है कोई व्यक्ति घूम रहा है तो फिर वह आपका जुनून बन जाता फिर उप पावर हो कोई इंसान भी हो मुक्त वचाने मितले रहतास कि छोड़ देना ना है ऐसा नहीं कि फिर पी जिड़ी पंदा पैने आपका मन नहीं लगनी दे आगे की रेडिंग कंटीनू करिए कि जन्वरी में इस महीने क्या होने वाला है अनेस्पेक्टेड तो अनेस्पेक्टेड जो होने वाला है इतनी इतने मेरेकल होने वाले हैं इतना जादा किस मेरेकल की शुरुवात इस रेडिंग की शुरुवात अब में रीडिंग तो अब आप खुद इस भजन को सुनना शुरू कर दोगे क्यार कमाल हो गया अनिस्पेक्टेड सोचा नहीं था यह हो गई कैसे हो गया तो चलो इस भजन से शुरुवात करते हैं आपके रीडिंग की ठीक है आँके बंद करो और हमारे साथ मन्हों तो गुन-गुना ले थोड़ा सा मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है करते हो तुम का नहीया करते हो तुम का नहीया मेरा नाम हो रहा है मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है करते हो तुम का नहीया मेरा नाम हो रहा है तो सबसे पहले unexpected जो होने वाला है ना तेखो कोई भी हो जैसे कि आप अगर किसी के साथ separate थे ठीक है अपने husband wife के साथ GFBF के साथ तो इस महीने वो आपके साथ इस रिष्टे के एक नई शुरुवात करने वाले हैं भले वो आपको छोड़ के चले गए थे भले ही आप लोगो के बीच नो कॉंटेक्ट जोन बहुत समय से चल रहा था लेकिन इस महीने वो आपके साथ जिन्दगी के एक नई शुरुवात करना चाहेंगे और पता है आपको स्ट्रॉंग कमिट्मेंट देंगे और एक्वल गिविंट टेक करने का वादा करेंगे मतलब आपको इतना एप्रिशेट करेंगे इतना एप्रिशेट करेंगे इतनी सौरियां बोलने वाले आपसे सौरी बोलने वाले हैं कि माफ कर दो और अब बस जिन्दगी कि हमें एक नई शुरुवात करनी वह भी बहुत पॉजिटिव तरीके से ठीक है तो सबसे बड़ी अगर आपको समझ नहीं रहे थे ठीक है अगर आपके बीच में संदर्स्टैनिंग चल रही थी अगर वो किसी भी तरीके से आपको चीट कर रहे थे धोका दे रहे थे तो इस महीने उन्हें उनकी गलती का एहसास होने वाला है जिनको कहीं ने कहीं आपका असा लगना था कि आपने खो दिया उन्हें ठीक है तो वो आपकी जिन्दगी में वापस आने वाले है ठीक तो यह बहुत बड़ी अनेस्पेक्टेड ने उसे आपके लिए दूसरा इसी महीने आपकी जिन्दगी में कोई नया इंसान भी आने वाला है इस महीने आपकी जिन्दगी में कोई नया इंसान आने वाला है और जो कि आपका क्रश है मतलब नया इसलिए कि प्यार करिष्टा नहीं है पर आप उस पर क्रश करते हो ठीक है तो इस महीने वो भी अपनी फीलिंग्स आपके साथ एक्सप्रेस करेगा और कहेगा सिर्फ तुम ही नहीं मैं भी तुम्हें चाहती हू मैं भी तुम्हें चाहता हूं ठीक है तो यह होने वाला है अनेस्पेक्टेट दूसरी बात यह है कि देखो इस महीने आपके परिवार में जगड़ा हो सकता है भाई-भाई में फैमिली में आपके पापा से दादा जिससे मतलब किसी से आपकी इस महीने बहस हो सकती है घर म में और कुछ जादा हो सकती जिससे बाद में आपको ही गिल्ट होगा कि मुझे ऐसा नहीं बोलना था मुझे ऐसा नहीं करना था ठीक है आप मतलब बहुत ज़्यादा अफसोस करने वाले हो तो हम आपसे यही कहेंगे कि प्लीस अपनी जबान पे कंट्रोल रखना आपकी ज महीने अपके परिवार में बहुत बुरी तर pracy से आपका किछी जगड़ा होने वाला है ठीक है तो यह बहुत बंबाट बहुत समय से विवात है जो कि कोक्ष पहुच गया है लडाई जगड़ा कोई divorce case हो कोई घर परिवार प्रॉपटी को लेकर case हो किसी भी दरीकेगा तो उसके लिए हम आप से ये कहना चाहते कि आप खुद लडाई ना करें क्योंकि आप जब बोलना शूरू करते तो आप सब बेकार कर देते हैं बिगार देते हैं गुस्से में आकर ठीक है तो आप कोई काउंसलर रखें कोई एडवाइजर रखें उसको बात करने दें अगर आप ऐसा करते हैं तो 100% आपको चिंता करने की जरुवत नहीं है इसी महीने के अंदर इवन जनवरी के लास्ट लास्ट में जो भी रिजल्ट हो होगा वह आपके फेवर में होगा बहुत आपके समस्याना बहुत पीसफुल समधान मिलेगा आपको उसका सब बहुत शांती से निपड़ जाएगा अगर आपने खुद अपने आपको जादा समझदार बनके चीज़ें आगे रखने की कोशिश की तो देखो कहते हैं कि किसी से बात नहीं करने किसी के बाद बीवाद में नहीं उचल इप आपको रहे आपको किसी के बाद debates में आप को नहीं फसना है व्रना आप फस जाओगे वो निकल जाएगा महां से ठीक है तो जिसमें आप इतने effort Falls लगा रहे थे वह उसमें आपके हिसाब से आपको को ही success म कि आपको जरूरत है ठिक है यह करना है आपको सब कुछ आपके पक्षमें होता हुआ हमें दिख रहा है दूसरी बात इस मही इस तो बहुत बहुत बश्तो क्या आपको दोखा देगा जो आपको जैसे कि कहीं का नहीं छोड़ेगा ऐसे जैसे कि आपको एक होता है ना कि आपके office में हो या फिर आपको business करते आपने कुछ worker रख्शे हुए हैं आप बहुत trust करते उन पर बहुत faith करते तो कोई है जो इस महीने आपका trust तोड़ने वाला है तो घोड़े बेचकर ना सोएं ठीक है कान खुले रखें थोड़ा सतर्क रहें रात को एक दो बार थोड़ा सा एक बार घर में चक्करवकर लगा ले देख ले कोई थोड़ी बहुत आहट हो तो उसे चुहा बिल्ली समझ कर इग्नॉर ना करें ठीक है अभी सच बता रहे हैं हमथा होगा अपको और परिम यहां चोनी में हमहीं देख रहे हैं तो प्लीस फोड़ा सा सतर्क रहें फै10 oni क показ पूरी तरह से अपop possible कर दे Keeping फैमिली को दो तो नहीं हैं लेकर प्यार करते हैं उनकी तरफ से जो आपा प्यार करते हैं आपको नहीं मिल रहा वह आपको मिलेगा भी नहीं तो आप उस चीज़ की अभेक्षा जादा ना करें कि आप सोच कर खुद को परिशान कर लें क्या होता है कि एक्सेप्ट कर लीजिए कि ठीक है वो ऐसे ही है ना वो गलत है ना मैं गलत हूँ बस वो मुझसे अलग है मैं उनसे अलग हूँ ठीक है उनकी सोच दूसरी है मेरी सोच दूसरी है उनका प्यार जताने का तरीका दूसरा है मेरा दूसरा है तो वो जो जिस लेवल का प्यार जो इमोशन जो इमोशनली सपोर्ट आप एस्पेक्ट कर रहें अपती फैमिली से वो आपको नहीं मिलने वाला तो उनसे इतनी उम्मीदे ना करें कि आपको बाद में तकलीफ यह हो ठीक है यह भी हम आपको थोड़ा सा सजेशन दे रहे हैं और चोरी के लिए था हमने आपको बत अगर आप में से कुछ New Married Couple है। यह फिर आपका कोई अरिश्तदार है तो आपको न कहीं न कहीं से प्रेग्नेंसी की good news मिल सकती है फिर आपके अपने घर में या फिर आपके घर नन्ह महमान आ सकता है फिर आपके बच्चों के घर पे या फिर मतलब समझ लो आप इस महीने आपको न ये प्रेग्नेंसी की या फिर बच्चे होने की good news मिल सकती है ठीक है ये भी आपके लिए कह अनिस्पेक्टेड है आप जो भी हैं मेल हों फिमेल हों मैरिड हों अनमैरिड हों जिस भी एज के हों अब तक आपके जिन्दगी में आपके घर पे ठीक है हो रखा था ब्लैक मैजिक मैजिक हो रखा था ब्लैक मैजिक जिस वज़े से आपके घर में हेल्थी ईशूस चल रहे था बहुत समय से और आपको भी कही ने कहीँ है थी शूस थे अगर थे सब के लिए नहीं कह सकते कुछ लोगों के लिए ठीक है और आपके घर में आप डॉक्टर को दिखा रहे डॉक्टर कह रहा है सब नॉर्मल है टेकिन बिमारी लंबी लग रही है कुछ ठीक नहीं लग रहा था आपको अगर कुछ ऐसा है तो इस महीने वो ब्लैक मैजिक खतम होने वाला है उसका जो असर था ना वो समाप्त हो जाएगा और कहीं न कहीं एक अच्छी जिंदगी एक मतलब स्वस्थ एक स्वस्थ सरीर आप महसूस करेंगी अपना अपने घर में आप जैसे की ऐसा महसूस करेंगी कि सब की हल तब सही हो रही है ठ जिलियर स्पैक्टेसम्ट करिये कहीं नकई ब्लैक मेजिक की वज़ से आपके घर में कहले का माहल बना रहता है तो इस महीने काफी चीज़े छेज भी हो रही हैं तो इस ब्सक्राइबस रिखे पर tissue लेकिन लाश लाश तक था आपको अपनी जुबान पर कंट्रोल रखना है ठीक है अब तक आपको लेशन मिल रहे थे आपने लेशन लिए ठीक है अब आपको रिवार्ड में मिलेंगे यूनिवर्स की तरफ से ठीक है आप हो सके तो महादेव जी की साधना करें ओम का जाप करें ओम नमस्षिवाय का जाप कर सकते हैं फिर ओम वाला मेडिटेशन कर सकते हैं क्योंकि कहीं न कहीं एक पॉजिटिव एनरजी पॉजिटिव अफरमेशन ठीक है आपके लिए बहुत अच्छा काम करेगी जैसे कि aphirmation दे अक्सर जब द्यान करें 10 द्यान करें नोब फिर पूजह करते हैं तो सामने एग गलास पानी भरके ठीक है बंदिर मेरे अपसामने कहीं पर भी ध्यान करते हैं दस द्यान करें पांच मिनट तक पॉजिटिव इंत्रों में देते हैं मैं बहुत खुश हूँ मिरी ज इस्तना अच्छा बोल सको अपने अपने माथे से लगाओ उसको परनाम करो और उस पानी को उससे बात करो कि मुझे कि मेरे शरीर में 70% आपका ही एस्तित्व है आप ही हो और मुझे पता है कि जब मैं आपको पियूँगी पियूँगा तो मेरे अंदर बहुत positive changes आने वाले हैं और मैंने जो भी affirmations आपको दी हैं सब आपने स्विकार की हैं और उस पानी को पीलो हर दिन ऐसा करो 21 दिन बात देखना क्या क्या होता है हैं तो अब तक जैसे कि आपने मेहनत बहुत करी पर सफलता नहीं मिल रही थी हर चीज कहने के डिले हो रही थी ना तो समझ लो कि अब divine timing आ गई आपकी जिंदगी में इस महीने आपको आपकी 20% मेहनत का फल मिल जाएगा अब इस महीने के बाद आपकी जिंदगी बहुत स्मूदली चलने वाली है सबसे बड़ी बात तो देखो आपका अगर court case था तो उससे आपनी पड़ जाएंगे family में जो विवात चल रहे थे कलाय कलेश था लड़ाई जगड़ा था प्यार में बहुत सारी problems थी सब black magic की वज़े से हर चीज़ का अंत निश्चित होता है कोई भी चीज़ बहुत समय तक असर कारक नहीं होती है कभी ऐसा नहीं हुआ कि दिन के बाद रात नहीं आई और रात के बाद दिन नहीं आया यह प्रकरती के निया में सब होता रहता है ठीक है तो वह जो black magic जिसने भी कराया था अब हुआ उसका असर खतम अब होता है उसका अंत यहां से ठीक है और यहां से आपकी जिंदगी की रहे सकते हैं सत्ता नरायनगे कथ सुनने जा सकते हैं कुछ मतलब जो रिशोल काम होते हैं कहीं किसी सेंटर में ध्यान करने सकते थाण करने आ प्रिचुल प्लेस पर आपका जाना होगा इस महीने अनस पेक्टड है ठीक है तो यह है इस महीने का अनस पेक्टड और यह महीना आपके लिए ऐसा ही घुजरने में वाला है तो काफी लंबी रिडिंग हो गई पर क्या करे जब तक डिटेल ना दे दे तब तक हमको चैन होता है पूरी जिंदगी कहेंगे और आपको जादा लोगों की नहीं अपनी परवा करनी है अपने खुश्यों की परवा करनी है अगर आप हमें पहली बार सुन रहे हैं आपका मन कहता हो आपकी आत्मा कहती हो तो आप हमारे चैनल को लाइक करके शेयर करके सब्सक्राइब कर में मोटिवेट कर सकते हैं ठीक है जैशी कृष्णा जैशी कृष्णा हरहर महादेव ऑप्शन नमबर टू कैसे हैं आप I hope कि आप अच्छे होंगे खुश होंगे स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे पॉजिटिव होंगे और अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे अधियर आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love 111 में तो आज हम रीडिंग करने वाले हैं कि ये महीना आपके लिए कैसा होने वाला है इस महीने में क्या होने वाला है जो कि unexpected होगा आपके planning के हिसाब से नहीं होगा जो आप सोचेंगे वैसा नहीं होगा unexpected होगा पर्मात्मा की तरफ से होगा तो वो क्या होने वाला है इस रीडिंग में हम आपको बताने वाले हैं कहीं न कहीं हम इश्वर का संदेश लेकर कहीं न कहीं इश्वर की प्रेणा से हम ये टॉपिक ये रीडिंग लेकर आएं आपके लिए हैं तो इस वज़े से हम होने वाला है अनेस्पेक्टेड क्योंकि सच बताएं आज हमारा ये टॉपिक ही नहीं था आज तो नेक्स्ट सेवन डेस की अनरजी चेक करने वाले थे हम अचानक ही मेडिटेशन के बाद हमारे अंदर ये प्रेणा आई भगवती की कि हमें इस टॉपिक पर रेडिंग करनी चाहिए बस हम समझ गए कि शायद मां मदर यूनिवर्स आपको हमारे थू कुछ समझाना चाहरी है कुछ गाइडिस देना चाहरी है कुछ बताना चाहरी है तो चलिए सबसे पहले स्ट्रॉंग साइन की बात करेंगे वैसे तो सारे साइन और एलिबेंट्स बराबर है ठीक है टारस वरकु कैप्रिकॉन भी है एडिस लियो साजिटेरियस भी है जेमिना इलिब्राइक्वेरिस भी है कैंसर स्कॉर भी पाइसेज भी है ठीक है अब थोड़ी सी बात आप की करेंगे जिससे आप इस डीडिंग को खुद से रिलेट कर पाएं और आपको पता चले कि हां ये रिडिंग मेरी ही है डियर ऑप्शन नंबर टू आप जो भी है मेल फिमेल किसी भी एज में हैं आप जैसे कि एक ऐसा इंसान जो बच्पन से ही बहुत प्रतिभाशाली होता है जो बच्पन से ही बहुत तैलेंटिड होता है जिसके हुनर का डंका बच्पन से ही जगा जगा बज रहा होता है जैसे कि जिस उमर में लोग अपनी नाक नहीं पोच पाते उस उमर में ही आप बहुत सारी चीजों को गहराई से समझते थे जैसे जो भी है आप अपनी उमर से बहुत बड़े हैं हम आपको एक old soul एक परिपक्व आत्मा बोल सकते हैं ठीक है हन जी एक परिपक्व आत्मा और बच्पन में ही आपने बहुत मान सम्मान भी प्राप्त किया है हो सकता है school में college में आस पास कोई ऐसा talent है आपके अंदर कोई ऐसा हुनर दिया है बगवान ने आपको जिससे आपने बहुत कुछ बहुत सम्मान ठीक है बहुत सारी चीज़ें आपने हो सकता है कि क्या बताएं आपके आस पास लोग आपको लाई का बच्पन वाला सेलिब्रिटी समझ रहे होंगे वैसा जीवन जीया है आपने बहुत जादा आपके उपर ना यू समझ लो कि आप जो भी है देखो हम सब के लिए तो नहीं कह सकते कि हमें पता है कि हर रिलीजन के रोग हमें सुनते हैं लेकिन आपके उपर शूरीदेव की भगवान श्री रा अगर आप फायर साइन के व्यक्ति हैं एरिस लियो साजिटेरियस में सिंग धनुराशी वाले व्यक्ति हैं तो आपके उपर शूरीदेव की बहुत कृपा है बहुत ज्यादा ठीक है तो डियर यह तो रही थोड़ी सी बात आपकी लेकिन कम उमर में ही आपने लेसन भी बह बहुत सारे लोगों की जिन्दगी जब सत्तर अस्ती साथ पैसाट पर आती न तब उन्हें समझ में आता है अरे यह ऐसा करना था यह ऐसा नहीं करना था कि जीवन गुजर गया तो जीने का धंग आया कि जब जिन्दगी गुजर गई जब शम्शान की तरफ मरगट की तरफ हमने पैर लटका लिये तब हमें जिन्दगी का सही मतलब समझ में आता है लेकिन आपने जिन्दगी का सही मतलब बहुत सही समय पर सीख लिया है आप जो भी है बहुत कम उमर में आपको नेगेटिव और पॉजिटिव लेशन्स मिले बहुत जादा ठीक है हर तरीके से वैसे आप एक ऐसी आत्म है जो किसी स्वार्थ से कभी किसी व्यक्ति की मदद नहीं करती किसी से कुछ पाने की चहां नहीं रखती बस जो है आपके पास वो आप लुटाते हैं मदद हमेशा पैसों से ही नहीं की जाती मदद करने के लिए बहुत चारी चीज़े होती हैं तो आप जैसे कि किसी को किसी रोते हुए को हसाना भी एक मदद है एक पुनने का काम है आप से जितना जो भी मन से तन से धन से जैसे भी आप लोगों की मदद कर सकते हैं आपने प्रेम आपने लोगों को बाटा है ठीक है सिच्वेशन कभी-कभी ऐसी भी है कि आपके उस प्रेम का गलत मतलब निकाला गया है और कभी-कभी इमोशनली आपको बहुत जदा हर्ड भी किया गया है कभी-कभी आप अपने अनकंडिशनल प्रेम की वज़े से इतना प्रेम हुआ तो एक तरफ खाई अब मैं कि धर जाओं यह एक व्यक्तित्व अगर हम आपका देखें तो आप बहुत महनती इंसान है कर्म करने से पीछे नहीं हटते आप अपने कर्म पर बहुत बिलीव करते हैं बहुत जादा बहुत महनत करते हैं लेकिन उस लेवल का रिजल्ट कभी नहीं मिला आपको महनत एफर्ट चाह करियर में हो चाह प्यार में हो चाह परिवार में हो आप कितने भी एफर्ट लगा लें सामने वारा कभी आपको अपरिशेट नहीं करेगा ना आपका प्यार आपको समझेगा ना परिवार आपको समझेगा ना ओफिस में आपका बॉस आपको समझेगा कोई भी नहीं है तो कभी-कभी लोग इस लेवल तक आपको निरास कर देते हैं कि आपको ऐसा लगता है कि छोड़ो यार कभी-कभी अप ढग जाते हैं और आप इतना थंके हुए हैं आपको पर बहुत जादा हैं तो सकता है कि आप क्यूकि लिया यहां पता है कि जो भी होगा बहुत अच्छा होगा अब अब कर यहां तक चीज़े रेजोनेट की हैं तो आगे कंटीनियू करो अब हम आपके बारे में लंबे समय तक नहीं बताएंगे वरना जो में टॉपिक है वो निकल जाएगा यहां तक चीज़े मैच कर गई तो समझ लो आगे की रेडिंग आपकी है इस महीने परिवार से आपकी काफी परिवार में किसी से बहस होने वाली है ठीक है और पैसों को लेकर कोई मुद्दा उठेगा और आपके अंदर बहुत जदा वैराग्य की भावना जागेगी वैराग्य मतलब समझ रहना कि कोई किसी का नहीं होता सब स्वार्थ के रिष्टे हैं सुर नर्मुन मुनी सब की यही रीती और स्वारत लाही करें सब प्रीती सब स्वार्थ के साथ ही है सब को अपना-पना स्वार्थ सिद्ध करना अपना-पना मतलब निकलना चाहिए बस किसी को किसी के ज को कि मैं कहीं दूर चला जाओं और आप जाने के बारे में सोचेंगे भी इस महीने इमोशनली आप इतना हट हो जाएंगे आपको पता है कि मेरा बहुत कुछ बरबाद होगा लेकिन जैसे क्या कहें अब कहना नहीं चाहरें पर देखो चीज़े सामने आरी तो अब हमारे इस महीने आप इतना अंदर से दुखी हो जाएंगे कि इनके लिए इतना किया मतलब फिर भी हर चीज़ पर पानी फेर देते हैं ठीक है और यह बात कुछ लोगों के लिए है और कुछ लोगों के लिए हम आपको बताएं आपके ही परिवार का कोई सदस से इस महीने घर से थोड़ी बहस होगी, उसको अपनी अपनी चलाने की आदत है अगर आपके परिवार में कोई है आपका, इसेशली आपका कोई भाई बहन, उसका दिमाग खराब होगा और वो घर से भाग के जाने के बारे में सोच भी सकता और भाग भी सकता है, तो प्लीज थोड़ा सा सतर नेक्स्ट दिल कहता है चल उनसे मिल उठते हैं कदम रुख जाते हैं दिल हमको कभी समझाता है और हम दिल को कभी समझाते हैं बस ये खेल आपका चलेगा आपके परिवार के साथ ठीक है और आपके प्यार के साथ ये बात कुछ लोगों के लिए है जैसे कि अगर आप अल्रे आपका आप शादिश रुदा हैं आपके बच्चे हैं तो अगर आपके बच्चों से आपकी थोड़ी बहस हो गई तो ऐसा नहीं कि वो आपसे प्यार नहीं करते वो भी आपसे प्यार करते हैं लेकिन बस ना वो आप अपने करते हैं उनको बता पाएंगी और अपने इमोशन्स आप बताएंगे और अगर आप किसी से प्यार करते हैं ढब्से से योगार अपने हैं और यह यह वह सोचेंगे आप उनको बहुत लेकिन आपको यहीं लगेगा कि शायद वो मुझे भूल का जिन्दगी में आगे बढ़ गई या आगे बढ़ गया वो अपनी feeling side करेंगे आप अपनी feeling side करेंगे कुछ इस तरह की चीज़े हम देख रहे हैं इस महीने जो की होने वाली है ठीक है दूसरा इस महीने ना आप बहुत मतलब जिसे परिवार में जगड़ा हुआ जिन जिन लोगों का होगा अब देखो सब के लिए बात नहीं है तो आप अंदर से इतना टूट जाएंगे इतना टूट जाएंगे कि जैसे कि यहीं से आपकी spiritual journey की starting होगी और कुछ चीजों के लिए आप खुद को बहुत ब्लेम करेंगे जैसे कि आपके घरवाले आपको ब्लेम कर रहे हैं तो आप उनको भी ब्लेम करेंगे और खुद को भी ब्लेम करेंगे मतलब अंदर से बहुत निरास हो जाएंगे आप ठीक है और हर एक चीज से आप का मोहो तूटने वाला है ना काम में मन लगेगा ना किसी से बात करने मन लगेगा इस तरह की चीज़े होंगी इस महीने आपके साथ एक चीज़ और है यह जरनी से रिलेड़न बात है पता नहीं कितने लोग शायद कहीं अधर कंट्री जाना चाहते हैं जैसे होता है कि लोग क किसी ने बात ओनलाइन आपके पास कोई ओफर आया कि हम आपको जॉब दिलवाएंगे फिर आपके नौकरी लगवाएंगे ठीक है या फिर एक ओनलाइन वर्क है आपको इतनी पेमिंट मिलेगी तो प्लीज ऐसा फ्रॉड से आप बचें कि यह फ्रॉड 80% होगा इस महीने ठीक है और ऐसे किसी की जहासय में आप ना आएं क्युक् gonna आपके साथ बहुत-बड़ा चीट हो सकता है बहुत-बड़ी धोग धरी हो सकतीया आपके साथ चेखिये इस्पेशली ओनलाइन की हम बात कर रहे हैं, ओनलाइन से कोई कॉल आ सकता है, कोई व्यक्ति, आपको अपनी बातों में ले सकता है किसी भी तरीके से, ठीक है, तो ये आप मत करना वरना आप कुछ तरह से तबाह हो जाएंगे, ठीक, समझदारी दिखानी आपको, चलि अब थ जन्वरी और फरवरी, क्या ही बताएं, आज तो अच्छे हैं ना, तो आप जाएंगे ना, तो वहाँ पर किसी से आपको सड़नली प्यार हो सकता है, सड़न लव होने के चांसे बहुत स्ट्रॉंग ये 100 परसेंट, और जिससे आप बहुत समय से मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ब हैं, हो सकता है के आप किसी से शादी करना चाहते हो, और बहुत समय से वह मना कर रहा है, ठीक है, तो इस महीने वह एक्सिप्टर कर लेगा इस बात को, वह शादी के लिए रैड़ी हो जाएगा आपके साथ, पक्की बात है, आप कमिट्मेंट देंगे, आप उससे दिल से ब मान रिक दी शादी के लिए तो फैमिली से पूरा पूरा सपोर्ट मिलेगा अनिस्पेक्टेड यह है कि कुछ लोग घर लेना चाह रहे थे तो इस महीने घर से रिलेटेड कोई डील पक्की हो सकती है आपके मन मताबिक आपको कोई घर मिलेगा फ्लैट मिलेगा तो डील पक्की हो चकती है और इसके लिए आपको 11-11 बहुत दिख रहा होगा ठीक है तो इस महीने आपका रिष्टा आपका मतलब इस्पेशल जो न्यू कनेक्शन बना है य बहुत अच्छी बंडिंग होने वाली है बहुत ज्यादा और जो हज्बन वाइफ हैं सपरिषटी नियूली मैरेट कपल है जो तो वह कहीं बाहर भी घूमने जा सकते हैं अब करियर की तरफ से करियर की तरफ से आपको कोई बहुत बड़ी अचीव्मेंट हो सकती हैं आपक कुछ ऐसी चीज़े भी हम देख रहे हैं याप मतलब एक बिग ट्रांप्सोमेशन दिख रहा है हमें इसके लिए आपको कहीं न कहीं ब्लू बटरफ्लाई ब्लू और ब्लैक कलर के अगर बटरफ्लाई आपको दिख गई तो यह समझ लो कि बहुत समय से जिन चीज़ों के ठेक है आपका भाग है बहुत समय चाहें बहुत करेंगे आपको गिराना चाहेंगे अग इश्वर और अठेंगे पिरत तो कुछ ऐसा होने वाला है ठीक है और हम आपसे यह कहां कि हो सके तो आप हर Friday Friday आप माभगवती के मंदिर जाए डेली आसपास हो तो डेली जाए मादुर्गा की बलेसिंग लिजी आपके लिए बहुत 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 अच्छा होने वाला है मतलब करियर में और लव लाइफ में आपको बहुत अच्छे fruitful result मिलने वाले हैं और इस महीने जो भी situation बनेगी और आप उसमें एक action लेंगे अपने लिए तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहना यह आपकी destiny है आपकी destiny आपको धर ला रही है जैसे कि कुछ लोगों के अंदर वैराग जागेगा तो हम यूँ कहते कि यह वो आपकी destiny है हम य बिल्कुल सही रास्ते परोंगे बिल्कुल tension मत लेना आपकी जिन्दगी में इस महीने बहुत सारी चीजों की नई शुरुवात होने वाली है new job new connection new house ठीक है नया घर नया रिष्टा नए दोस्त नई नई चीज़ें आपको बहुत जदा मिलने वाली है इस महीने और यह सब unexpected है सब unexpected है करियर में कोई opportunity मिल सकती है आपको ठीक है बस family के साथ थोड़े वाद वी वाद दिख रहे हैं और यात्रा बहुत सोच समझ कर करना इस्पशली करियर्स रिलेटेड दोस्तों के साथ कई घूमने जा रहे है फैमिली के साथ अच्छा टाइम बिताने जा रहे हो तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए और अपनी intuition को जरूर सुनना अपनी intuition को ignore मत करना क्योंकि आपके intuition के थ्रू माभगवती आपको बहुत सारी चीज मतलब कही ने कहीं आपका लग आपका साथ देगा ठीक है और यह महीना बिल्कुल प्रेम पूर्ण बीतेगा प्यार के साथ रिष्टों के साथ दोस्ती के रिष्टे प्यार के रिष्टे परिवार में थोड़े मत्भेद हमने बताए हैं पर सबके लिए नहीं कुछ लोगो आपको गाइडेंस देंगे वो यह है कि मादुरगा की ब्लेसिंग लीजिए कवि कोई भी नेगेटिविटी आप चाहते हैं कि अगर वह आप पर असंदरा कर पाए तो हमादुर्य का की साधना शुरू कर्दीजिए मादुरगा की साधना आपके लिए बहुत बहुत अच् कर दीजिए अच्छे पानी से फिर बनाईए ठीक है रोली से स्वास्तिक बनाएंगे तो कोई भी डाइबल एनरजी कोई भी नेकेटिव एनरजी आपके घर में एंटर नहीं कर पाएगी ठीक है और जो अचानक-चानक से प्यार होने वाला है पहली नजर में कैसा जादू कर या कुछ ऐसी एनरजी जो हम देख रहें ना वह बहुत बहुत अच्छी है तो कहीं ने कहीं आप लाइफ को थोड़ा से इंजॉय करेंगे कुछ लोग कुछ लोग तो बिचारे सन्यासी बनने वाले पर हम बहुत खुशी है बहुत खुशी है सब एक तरह का जीवन इसनाओ करोड़ी होता है है ना तो यह unispected आयूप क्या आप समझ गये होंगे जैक्रिश्णा अपना ख्याल रखें अपने अपनों का ख्याल रखें कौन क्या कहता है इस बारे में क्यों सोचना है क्योंकि लोगों का काम तो कहना ही होता है और पूरी जिन्दगी कहेंगे आपको जादा लोगों की नहीं अपनी परवा करनी है, अपने खुशू की परवा करनी है, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो तो आप हमारे चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते ह ठीके जै श्री कृष्णा आप सभी के रुदे में बैठे परमात्मा को हमारा शादर प्रणाम ओम मनिपद में हम ओम साहिराम